नमस्कार, वेलकम, बहुत स्वागत है आपका। हमारी हथेली में कई प्रकार के चिन्ह होते हैं, परंतु उनमें से कुछ ऐसे चिन्ह होते हैं जो जीवन में हमें सफलता, धन संपत्ति सभी कुछ देते हैं। तो आज हम बात करेंगे तीन महत्वपूर्ण चिन्ह या तीन महत्वपूर्ण स्थान पोजीशन के विषय में, जो हमारी हथेली में हमारे सफलता का बहुत ही प्रमुख और बड़ा कारक है। उसमें से एक नंबर पर है ये जुपिटर माउंट, जिसे बृहस्पति पर्वत या गुरु पर्वत कहते हैं। ये आपके इंडेक्स फिंगर या तर्जनी उंगली के मूल वाले भाव में जो ये स्थान होता है, इसे गुरु पर्वत कहते हैं। यह स्थान आपके हथेली में वेल डेवलप हो, कहने का अर्थ है कि ये अच्छा उभार लिया हुआ हो, शुभ अवस्था में हो और विस्तृत एरिया में हो, तो ये माना जाएगा कि आपका जुपिटर माउंट या आपका गुरु पर्वत शुभ अवस्था में है। सर्वप्रथम देखिए कि गुरु पर्वत को शुभ अवस्था में रहना कितना महत्वपूर्ण है। ये व्यक्ति के अंदर में एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप पावर को जन्म देता है। ऐसे व्यक्ति के अंदर में जन्मजात लोगों को लीड करने या लोगों को नेतृत्व करने की क्षमता होती है। और जब आप जीवन में किसी क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं तो आप में एक अच्छी लीडरशिप की क्वालिटी या नेतृत्व करने की क्षमता की होना अति आवश्यक है। साथ में ऐसे व्यक्ति में एक बहुत ही मजबूत पोटेंशियल होता है ग्रो करने की, आगे बढ़ने की इच्छाएं बहुत प्रबल होती है। यदि आपके मन में इच्छाएं ही नहीं होगी तो जीवन में वैसा व्यक्ति सफल नहीं होगा। तो गुरु पर्वत क्या करता है कि व्यक्ति के अंदर में इच्छाओं को जन्म देता है, उच्च अभिलाषा को उत्पन्न करता है, अच्छी महत्वाकांक्षा को उत्पन्न करता है। जीवन में सब कुछ पाना और उच्च स्थिति को पाना, ये एक स्ट्रांग पोटेंशियल देने वाला गुरु पर्वत होता है और जातक इसमें बहुत अधिक ग्रो भी करते हैं। साथ में गुरु पर्वत शुभ है तो अच्छे डिसीजन करता होते हैं, सही समय पर सही डिसीजन लेने वाले ऐसे व्यक्ति होते हैं, डिसीजन मेकर, साथ में अपॉर्चुनिटी को पहचानने वाले। गुरु पर्वत शुभ है तो ऐसे लोग सही मौके को पहचानते हैं, सही जगह को पहचानते हैं और अपने फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटी और प्रॉस्पेरिटी को ये पाने में बहुत सक्सेस हो जाते हैं। हालांकि गुरु पर्वत शुभ होना एक अच्छा समाज सुधारक भी व्यक्ति हो सकता है, एक अच्छे अध्यात्म के क्षेत्र का जानकार व्यक्ति हो सकते हैं, लोगों का मार्गदर्शक करने वाले व्यक्ति हो सकते हैं। कुल मिला के देखें तो आम लोगों से अलग हटकर रहने वाला व्यक्ति होता है जिनका गुरु अच्छे और शुभ अवस्था में होता है। ये पहला चिन्ह है। हम सेकेंड चिन्ह की बात करें तो वो हमारे हथेली में है, ये रिंग फिंगर है हमारी। ये रिंग फिंगर या जिसे हम अनामिका उंगली भी कहते हैं, ये सूर्य पर्वत के क्षेत्र के ऊपर का भाग है। हथेली में यदि सन लाइन हो, ये सूर्य का क्षेत्र है और हथेली में सन लाइन अर्थात एक अच्छी सूर्य रेखा। एक बात तो जान लें कि सन को और सन लाइन को ज्योतिषी शास्त्र में सफलता का कारक माना गया है। यदि जीवन में सफल होना है तो आपके पास एक अच्छी सूर्य रेखा का होना अति आवश्यक है। अच्छी सूर्य रेखा कहने का अर्थ है सूर्य मूल रूप से क्या करता है, जातक के यश को, आपके यश को, आपके मान सम्मान को, आपके प्रतिष्ठा को, इन सब चीज़ों को समाज में फैलाता है। जिस प्रकार से सूर्य का कारक होता है कि वो चारों तरफ रोशनी फैलाता है, ठीक उसी प्रकार से सूर्य क्या करता है कि आपके नाम को, आपके काम को समाज में चारों तरफ फैलाने का कार्य करता है। ये एक अच्छे सफलता का द्योतक भी माना गया है। Success in career and finance, ये करियर के क्षेत्र में अपने करियर बनाने में या फाइनेंशियल मैनेजमेंट में ये बहुत ही अधिक सक्सेस होते हैं। ऐसे व्यक्ति अच्छे समाज सुधारक हो सकते हैं। ऐसे व्यक्ति अच्छे समाज सुधारक, साथ में उच्च पदाधिकारी हो सकते हैं। यदि ये गवर्नमेंट सेक्टर में जुड़ के कार्य करते हैं तो बड़े पदाधिकारी मिलेंगे। सरकार के लिए काम करने वाले या राज्य से लाभ के पद पर जाने वाले व्यक्ति हो सकते हैं। यदि ये गवर्नमेंट सेक्टर से ना भी जुड़े तो ऐसे व्यक्ति आपको बड़े बिजनेसमैन मिल सकते हैं। साथ में ऐसे व्यक्ति उच्च व्यवसायी, स्ट्रॉन्ग बिजनेस लीडर, एक तरह से कहे तो ऐसे व्यक्ति के अंदर में आपको कई लोग कार्य करते हुए दिख जाएंगे। जिनकी सूर्य रेखा लंबी है, इनका कारोबार दूर दूर तक फैलता है, या किसी न किसी ऐसे क्षेत्र में इनकी विशेष पकड़ होती है जिसके कारण इनकी यश, मान, प्रतिष्ठा चारों तरफ समाज में फैलती चली जाती है। तो इतना तो तय कि जीवन में यदि आपको सफल होना है तो एक अच्छी सूर्य रेखा आपके हथेली में होनी चाहिए। अब हम देखते हैं कि कई बार सूर्य रेखा कभी छोटी रहती है तो किसी की हथेली में इतनी बड़ी रहती है, परंतु इतनी लंबी सूर्य रेखा आपको बहुत ही कम हथेली में दिखेगी। आपको बड़े राजनेता, बड़े व्यवसायी और बड़े पदाधिकारी के हथेली में ही केवल और केवल सूर्य रेखा लंबी मिलेगी। आपको भाग्य रेखा कई लोगों की हथेली में लंबी मिल जाएगी, परंतु सूर्य रेखा आपको जनरली लोगों की हथेली में छोटी ही मिलती है और कुछ इस प्रकार से इस प्रकार से मिलती है। छोटी सूर्य रेखा है परंतु स्पष्ट है, क्लियर है, ये भी एक अच्छा साइन है, परंतु ये परिश्रम एवं विलंब से सफलता देता है छोटी सूर्य रेखा। सूर्य रेखा लंबी है तो शीघ्रता से सफलता मिलती है और बड़ी सफलता मिलती है। सूर्य रेखा की बनावट भी अधिक अति महत्वपूर्ण मानी जाती है। ये बनावट जितनी साफ सुथरी, क्लियर और स्पष्ट होगी, जीवन में सफलता उतनी ही अच्छी और उतनी ही बड़ी आपको मिलने वाली है। अब आइए हम तीसरे महत्वपूर्ण चिन्ह की बात करते हैं जो जीवन में आपको अच्छी सफलता और धन संपत्ति दिला सकता है। ऐसे तो ये कॉमन चिन्ह है, लेकिन सभी की हथेली में ये परिपूर्ण रूप से नहीं मिलता है। हमारी हथेली में हम जानते हैं कि ये हमारी शनि के पास पहुंचने वाली ये हमारी होती है भाग्य रेखा।
और दूसरी रेखा है ये हमारी मस्तिष्क रेखा, हेडलाइन जिसे कहते हैं। तो हमारे भाग्य रेखा, ये जैसे हमारी भाग्य रेखा हो गई, और हमारी स्वास्थ्य की रेखा जिसे हम बुद्धि की रेखा भी कहते हैं, ये ये रेखा यदि स्पष्ट हो और आपके इस क्षेत्र पर, ये क्षेत्र होता है हमारा राहु का, और राहु को धन का कारक भी मानते हैं, जीवन में अचानक और बड़ी सफलता का कारक राहु माना जाता है। आपके हथेली में राहु के क्षेत्र पर यदि क्लियर, स्पष्ट और निर्दोष त्रिभुज बनता है तो आप एक जीवन में एक बड़ी सफलता को अवश्य पार करेंगे। एक बड़ा त्रिभुज दिखलाता है कि आपको फाइनेंशियल सक्सेस में एक बड़ा पोटेंशियल है, आपके अंदर में एक बड़ी क्षमता है कि आप जो है आर्थिक रूप से एक बड़ी सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। इस त्रिभुज का साइज महत्वपूर्ण हो जाता है। साइज जितना लार्ज और स्पष्ट क्लियर होगा, आपके अंदर में उतनी ही अधिक धन को प्राप्त करने, धन को जमा करने की क्षमता होगी। साथ में ये ये त्रिभुज बताता है कि ऐसे जातक के अंदर में मैनेजमेंट स्किल बहुत ही अच्छा होता है। किसी कार्य को किस प्रकार से किया जाना है, किस प्रकार से लोगों से डील करनी है, किस प्रकार से किन को हैंडल करना, ये अच्छी तरह से जानते हैं। साथ ही सही समय पर सही जगह पर इन्वेस्टमेंट करना ये सिखलाता है और ये अच्छे मौके को तलाशते हैं और उसमें इन्वेस्ट करते हैं। साथ में ऐसे जातक को एक अच्छा पूर्वानुमान भी हो जाता है कि कब, कहाँ और क्या हमें करना है। यही कारण है कि एक अच्छे मनी मैनेजमेंट, money triangle वाले जातक आपको उच्च सफल और बड़े व्यवसायी मिलेंगे। ऐसे चिन्ह जो है सभी की हथेली में नहीं मिलती। इसका कारण है ये हमारी जो स्वास्थ्य रेखा, यदि ये रेखा क्लियर है, स्पष्ट है, तो ये इसे शास्त्र में व्यवसाय और वाणिज्य की रेखा भी कही गई है। ऐसे जातक के अंदर में मैनेजमेंट स्किल बहुत अच्छा होता है, जिसके कारण जीवन में एक अच्छी सफलता को ये प्राप्त करते हैं। और ये रही आपकी भाग्य रेखा, जो आपको हर समय आपके साथ चलती है, कदम कदम पर आपको सफल होने से तय करती है। और साथ में ये मस्तिष्क रेखा जो आपके उच्च मानसिक स्थिति और मजबूत डिसीजन पावर को दिखलाता है। तो यह है money triangle और त्रिभुज, तीसरा महत्वपूर्ण चिन्ह जो ये बतलाता है कि आप जीवन में अत्यधिक सफल होंगे। मिलते हैं अगले अंक में, पुनः हम नए नए चिन्हों के विषय में बात करेंगे। धन्यवाद।